नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्टूब चैनल प्रदीप एदू बोध पर दोस्तों आज मैं दी एलेड सेक्षन से यूनिट वन का पार्ट दो भाग लेकर उपस्थित हुआ हूँ यदि आप लोग यूनिट वन का पार्ट एक नहीं देखे हैं तो त्रिस्क्रिप्शन में पार्ट वन का लिंक है वहाँ पे जाकर पार्ट वन देख सकते हैं तो चलते हैं क्वेश्चन की और पहला क्वेश्चन है आज का शिक्छा के उद्येशों में क्या-क्या आवस्चक है ओप्शन है ए समाज की आवस्चकता बी समाज की मान्यता सी समाज के आदर्स डी ये सभी क्वेशन शिक्षा के उद्येशों में क्या क्या आवस्यक है A. समाज की आवस्यकता बिल्कुल सही है B. समाज की मानिता ये सही है C. समाज के आदर्स ये भी सही है तो इस तरह इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्षन D. ये से भी चलिए नेस क्वेशन की और क्वेशन नमबर दो सिक्षा परिवर्तन का एक साधन है यह कार्ज समाज में निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है A. परिवार द्वारा B. धार्मिक समुहों द्वारा C. सामाजिक एबं राजनितिक संस्थाओं के द्वारा D. ये सभी सिक्षा परिवर्तन का एक साधन है यह कार्ज समाज में उपर युक्त सभी के द्वारा किया जाता है अर्थात Option D. इसका राइट आंसर होगा चलिए नेस्ट क्वेस्टन की ओर हिंदू कोलेज की आस्थापना कब हुई थी Option A. 1816 Option B. 1817 Option C. 1819 Option D. 1819 इसका राइट आंसर हो जाएगा Option B. 1817 इसका राइट आंसर चलिए क्वेस्टन नमबर चार की ओर अलिगाड मुस्लिम विश्विद्याले की आस्थापना कब हुई थी Option A. 1930 Option B. 1925 Option C. 1920 Option D. 1921 तो अलिगाड मुस्लिम विश्विद्याले की आस्थापना 1920 में हुई थी Option C. इसका आंसर राइट आंसर होंगो 1920 Question नमबर पांच की ओर बरते हैं Question नमबर पांच किस समय ओदन्त पूरी और विक्रम सिला विश्विद्याले की आस्थापना हुई थी A. प्रतिहार वंस B. राष्ट कुट वंस C. चोल वंस D. पाल वंस इसका राइट आंसर हो जाएगा D. पाल वंस पाल वंस के समय ओदन्त पूरी और विक्रम सिला विश्विद्याले की आस्थापना हुई थी Q6. विद्याले सिक्षा का ताइस अभिकरन है कौन सा अभिकरन हो जाएगा Option A. अप्चारिक Option B. निर अप्चारिक Option C. अनप्चारिक Option D. इन में से कोई नहीं तो विद्याले सिक्षा का अप्चारिक अभिकरन है Option A. इसका आंसर हो जाएगा किसी लोकतांत्रिक देश की सफलता निर्वर करती है किसी लोकतांत्रिक देश की सफलता निर्वर करती है Option A, श्रेष्ट नागरिकों पर Question number 8, समाजी करन की महत्फुन संस्था नहीं है परिवार, Option B है, समुदाई, Option C, विद्याल है, Option D, सरकार तो समाजी करन की महत्फुन संस्था नहीं है, परिवार तो है, समुदाई भी है, विद्यालाई भी होगा, लेकिन सरकार नहीं होगा इस तरह से समाजी करन की महत्फुन संस्था कौन सा नहीं है, तो सरकार, इसका राइट आंसर D हो जाएगा क्वेशन नमबर न, समाज, समाजिक समंदो का जाल है, या कतन किसका है, गिदिक्स अप्शन A, अप्शन B, राइट, अप्शन C, मैं कावर एवं पेज, अप्शन D, लेपियर समाज, समाजिक समंदो का जाल है, या कतन, अप्शन C, मैं कावर एवं पेज का है इसका राइट आंसर हो जाएगा, मैं कावर एवं पेज Q10. विद्यालाई समाज का सच्चा प्रतिनी दी है? यह कथन किसका है? विद्यालाई समाज का सच्चा प्रतिनी दी है? यह कथन जाउन डी वी का है? चलिए नेस कुश्चन की और? Q11. बालक के समाजी करन की पर्थम महत्फुन संस्था है? इसका राइट आंसर हो जाएगा परिवार चलिए ओप्षन कुश्चन नमबर 12. माधिमिक शिक्चा आयोग कब आया? ओप्षन A 1905, ओप्षन B 1902, ओप्षन C 1904, ओप्षन D 1968. तो माधिमिक शिक्चा आयोग 1904 में आया. ओप्षन C इसका राइट आंसर हो जाएगा. कोठारी सिक्चा आयोग कब आया? अब सभी को पता ही होगा. इसका आंसर राइट, ओप्षन 64 और 25, ओप्षन C. चल ये, चल. 14, प्रशन संख्या 14, विद्यालाई के उदेशों से समाज में क्या मूल परिवरतान आता है? पहला है, लिंगिये और समन्ता में कमी आती है, ये बिल्कुल राइट है. साम्मुहिक्ता की भावनावत्पन होती है, ये भी सही है, साथ साथ काज करनिक परिविर्थी बढ़ती है, ये भी सही है, इस तरह उप्यूक्त दी, इसका आंसर हो जाएगा. क्वेशन नमबर फंद्र, सिखने की परकिरिया में परिवार के बाद सर्वपरियास्थान निम्निमें से किसका आता है? परिवार का बाद सीखने की परकिरिया में परिवार के बाद सर्वपरियास्थान बिद्या लाएगा आता है Option C इसका राइट अंसर हो जाएगा Question No.16 संस्क्रीती में किसी समुदाई के सामुईक उत्किष्ट अनुभव को रखते हैं संस्क्रीती में किसी समुदाई के सामुईक उत्किष्ट अनुभव को रखते हैं जिसका संबंध है हमारे कान खान पान से बिल्कुल सही है हमारे संगी सुनने से ये गलत है पहनावा से ये भी सही है तो इस तरह Option D, A और C सही इसका अंसर हो जाएगा समाज सिक्षा का खाली जग अभिकरन है कौनसा है अपचारिक, अनपचारिक, निरपचारिक इन्वेस से कोई नहीं इसका राय टैंसर हो जाएगा अनपचारिक अठारा दर्शन का मुखु देश बास्तविक्ता का ग्यान है ये कथन किसका है जाउन एस्मिट ओप्शन B, जाउन डीवी ओप्शन C, स्वामी विवेकानन्द ओप्शन D, महत्मा गांधी जिसका राय टैंसर हो जाएगा जिसका राय टैंसर हो जाएगा जाउन डीवी ओप्शन नंबर उनीश शिक्षा मनुष के अंदर सन्निहित पुर्णता का प्रदर्शन है ये कथन किसका है ओप्शन A, कौन्ट ओप्शन B, विवेकानन्द ओप्शन C, सुक्रात ओप्शन G, दीजे कृष्ण मुर्थि इसका राय टैंसर हो जाएगा विवेकानन्द शिक्षा मनुष के अंदर सन्निहित पुर्णता का प्रदर्शन ये कथन विवेकानन्द का है इसका राय टैंसर हो जाएगा ओप्शन A, जे कृष्ण मुर्थि जिक्षा संबाद की परकिरिया और सन्निह की अनुभूती है ये कथन जे कृष्ण मुर्थि का है तो दोस्तों आज का क्वेस्टन आप लोगों को कैसा लगा जरूर कोमेंट करके अपनी राय दे लाइक और सेयर करें यदि आप मेरी चैनल को पहली बार आए है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद करेंगा